Hello everyone, welcome to Dhanuka Agri Academy. So आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं पल्सेस के इंसेक्ट और पेस्ट के बारे में। पल्सेस जो होते हैं वो हमारे लेग्यूमिनस क्रॉप्स में आती हैं। इनमें जो पॉड होता है उस पर अक्सर इंसेक्ट एंड पेस्ट अटैक कर देते हैं। तो चलिए देखते हैं insect and pest of pulses. First हम देखेंगे रेड ग्राम और चिकपी के पेस्ट के बारे में। रेड ग्राम मतलब हम इसे अरहर भी बोलते हैं, अरहर या तुअर, और चिकपी ये तो आप जानते ही होंगे। तो फर्स्ट उनके मेजर पेस्ट के बारे में देखते हैं। अरहर और चिकपी का मेजर पेस्ट है फर्स्ट ग्राम पॉड बोरर। इसका साइंटिफिक नेम है हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा। फैमिली है नॉक्टूडी, ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा। डिस्ट्रीब्यूशन है वर्ल्ड वाइड, मीन्स ये कॉस्मोपॉलिटन इंसेक्ट है, ये वर्ल्ड में हर जगह देखने को मिलता है। होस्ट रेंज कॉटन, सोरगम, लबलब, pea, chilli, groundnut, tobacco, okra, maize, tomato, soybean, safflower, gram etcetera. तो ये सारे इतने सारे क्रॉप्स जो हैं ये इन सब में भी अटैक कर सकता है। आइडेंटिफिकेशन ऑफ पेस्ट, इसके जो एग्स होते हैं वो स्फेरिकल होते हैं शेप में और क्रीमी वाइट कलर के होते हैं और सिंगली एक एक अलग अलग लेड होते हैं। लार्वा जो होता है उस पर अलग अलग कलर देखने को मिलता है, ग्रीनिश कलर से लेकर ब्राउन कलर तक। लार्वा में ग्रीन कलर का जो होता है उस पर डार्क ब्राउन ग्रे लाइंस होती हैं बॉडी में और लेटरल वाइट लाइंस भी देखने को मिलती है, साथ में कुछ कुछ डार्क पेल बैंड्स भी होते हैं। प्यूपा जो होता है इसका ब्राउन कलर का होता है, ये प्यूपेशन करता है आइदर सॉइल में, लीफ में, पॉड में या फिर जो क्रॉप का डेब्रिस पड़ा होता है उस पर। इसका जो एडल्ट होता है वो light pale brownish yellow colour का होता है। इसका माउथ स्टाउटेड माउथ होता है एंड इनके फोर विंग में जो होता है वो ग्रे से पेल ब्राउन टाइप के कलर का होता है और उसमें वी शेप्ड स्पेक होता है। और जो हाइंड विंग होता है वो पेल स्मोकी वाइट कलर का होता है जिसपे ब्लैकिश आउटर मार्जिन होती है। अब इनका डैमेजिंग सिम्टम्स देखते हैं। ये क्या होता है, अर्ली स्टेज में जब अटैक करता है तो लीव्स का डिफोलिएशन हो जाता है, मीन्स पत्ते झड़ जाते हैं। और लार्वा जो होता है वो कैसे अटैक करता है, इस पे जो पॉड होती है ना उस पे ये छेद करता है और सिर्फ अपना जो हेड होता है वो बस छेद के अंदर डालता है, बाकी जो उसकी बॉडी होती है वो बाहर की तरफ ऐसे हैंग कर रही होती है। और दूसरा क्या, तीसरा क्या होता है डैमेजिंग सिम्टम्स, कि ये राउंड होल्स बना देता है पॉड में, तो हम उसे देख के पहचान सकते हैं कि ये पॉड बोरर ने अटैक किया है। अब इसे मैनेज कैसे कर सकते हैं, हम हेलिकोवर्पा रेजिस्टेंट वैरायटीज लगा सकते हैं। तो रेड ग्राम के रेजिस्टेंट वैरायटीज क्या क्या है, T twenty one, Bori, B D N two, Pant A one, B S M R one, J G three one five. इसमें से सिलेक्टेड वैरायटीज आप याद कर सकते हैं। चिकपी की वैरायटी कौन कौन सी है, I C C V, I C C V I O और दुलिया।
बर्ड परचेस को इंस्टॉल कर सकते हैं और पेस्ट मॉनिटरिंग के लिए हम फेरोमोन ट्रैप्स और लाइट ट्रैप लगा सकते हैं। हम बायोलॉजिकल कंट्रोल में एग पैरासाइट ट्राइकोग्रामा का यूज़ कर सकते हैं और लार्वल पैरासाइट चिलोनस ब्लैकबर्नी का यूज़ कर सकते हैं। हम न्यूक्लियर पॉलीहाइड्रोसिस वायरस को भी स्प्रे कर सकते हैं। अब हमारा नेक्स्ट मेजर इंसेक्ट में है ग्राम पॉट फ्लाई। इसका साइंटिफिक नेम है मेलाना ग्रोमाइजा ऑप्ट्यूजा, फैमिली है एग्रोमाइजिडी, ऑर्डर है डिप्टेरा। इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं। ये इंडिया, साउथ ईस्ट एशिया और जापान में देखने को मिलता है। इसका होस्ट रेंज है रेड ग्राम, भिंडी एंड सेफ्लावर। बायोनी बायोनॉमिक्स मीन्स आइडेंटिफिकेशन देख लेते हैं इसका। इसका जो एग्स होता है वो सिंगली ले होता है, आइदर सिंगली भी हो सकता है और क्लस्टर में भी हो सकता है, पॉड के अंदर होता है। ये जो एडल्ट होता है वो पॉड पे घुस के पियर्स करके उसके अंदर ही एग को ले करता है। जो फ्लाई होता है वो लगभग 60 टू 80 एग्स ले करता है एक बार में और ये दो से चार दिन में हैच कर लेते हैं। एग से जो होता है लार्वा निकल आता है दो से चार दिन में। लार्वल जो होता है वो पाँच से अठारह दिन तक लार्वा के फॉर्म में रहता है, देन वो after five to eighteen days pupa में बदल जाता है और प्यूपा लगभग सेवन टू टेन डेज तक रहता है, देन वो अगेन एडल्ट के फॉर्म में मिल जाता है। अब इनका डैमेजिंग सिम्टम्स देखते हैं। ये डार्क ब्राउन कलर के एनक्रस्टेशंस बनाते हैं पॉड के वॉल में। ये देखिए आप इनके पिक्चर में देख सकते हैं डैमेजिंग सिम्टम्स। ड्राई पॉड जो होते हैं वो पिन हेड साइज होल बना देते हैं, उनके ऊपर छेद दिखने को मिलते हैं जो ड्राई पॉड्स में। और सीड जो होते हैं वो श्रिवल्ड हो जाते हैं, जैसे सिकुड़ जाते हैं, मुरझा जाते हैं और पार्शियली ईटन जैसे की नजर आते हैं। अब मैनेज कैसे कर सकते हैं इन्हें? हम इनके नेचुरल एनिमीज को कंजर्व कर सकते हैं, जैसे कि Euderus lividus, Eurytoma species, Euderus agromyzae. और हम स्प्रे कर सकते हैं इसमें कार्बेरिल का, लैम्डा हेलोथ्रिन का या फिर लुफेन्यूरॉन का। अब थर्ड हमारा मेजर पेस्ट है प्लूम मोथ। इसका साइंटिफिक नेम है एक्सिलेस्टिस एटोमसा, फैमिली है पेट्रोफेरिडी, ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा। डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं, ये India, Nepal and New Guinea यहाँ देखने को मिलता है। होस्ट रेंज है इसका red gram, lablab, niger and horse gram. Identification, larva जो होता है इसका वो ग्रीनिश कलर का होता है, जिसपे रेडिएटिंग ऐसे हेयर लाइक माइन्यूट से हेयर्स होते हैं, स्पाइंस होते हैं, कांटे होते हैं। इसका जो एडल्ट होता है वो ब्राउन कलर का होता है और डेलिकेट होता है। आप देख सकते हैं कितना डेलिकेटली इसका स्ट्रक्चर है। ब्राउन कलर होता है, छोटा सा मोथ होता है जिसके पास ऐसे नुकीले से विंग्स होते हैं, इसलिए इसका नाम है प्लूम मोथ। इनका डैमेजिंग सिम्टम देखते हैं। ये क्या करते हैं, पॉड में पिन होल, पिन हेड ऐसा बना देते हैं, बड़े बड़े होल्स बना देते हैं, क्योंकि ये स्पाइन ही होते हैं तो इसके अंदर भी क्या होता है, छोटे छोटे छेद हो जाते हैं।
मैनेजमेंट देख लेते हैं। इसका ईटीएल है फाइव लार्वा पर प्लांट, मतलब एक प्लांट में अगर हमें पाँच लार्वा देखने को मिलता है मीन्स हमें इसे मैनेज कर लेना चाहिए इस टाइम पे, वरना आगे ये और क्रॉप को डैमेज कर देगा। बर्ड परचेस लगा सकते हैं। मैकेनिकली कैसे कर सकते हैं कंट्रोल, ग्रोन अप लार्वा को कलेक्ट कर सकते हैं और हम लोग न्यूक्लियर पॉलीहेड्रोवायरस का भी यूज़ कर सकते हैं। और इंसेक्टिसाइड्स में हम एमामेक्टिन बेंजोएट, इंडोक्साकार्ब, क्लोरेंट्रेनिप्रोल भी यूज़ कर सकते हैं। हमारा फोर्थ नंबर का मेजर पेस्ट है बीन फ्लाई। इसका साइंटिफिक नेम है ओफियोमाया फेसियोली, फैमिली है एग्रोमाइजिडी, ऑर्डर है डिप्टेरा। इसका डिस्ट्रीब्यूशन स्टेटस देखते हैं। ये India, Sri Lanka, Laos, New South Wales, Philippines, Burma, East Indies, China, Pakistan, Indonesia, ये सब जगह पे पाया जाता है। होस्ट रेंज है इसका red gram bean, cowpea, soybean, lima bean. Identification देख लेते हैं। ये जैसे कि फ्लाई है तो इसके लार्वा को हम मैगट्स बोलेंगे, तो इसके जो मैगट्स होते हैं वो स्मॉल येलो कलर के होते हैं। एडल्ट जो होता है ये टाइनी ब्लैक फ्लाई, कुछ ऐसा दिखता है इसका एडल्ट। जो डैमेजिंग सिम्टम्स हैं ये ज़रूरी है इसके। ये क्या करते हैं, टेंडर लीव्स, जो न्यूली फॉर्म लीव्स होती है, यंग लीव्स, उनको मुरझा देते हैं और इनके सीडलिंग में विल्ट हो जाता है, मतलब जो सीडलिंग होती है वो पूरी झुलस जाती है, मुरझा जाती है। और जो यंग प्लांट्स होते हैं वो येलोइंग हो जाती है, उसमें येलो कलर के हो जाते हैं और इनकी जो स्टेम होती है वो स्वलन हो जाती है, फूल जाती है और फट जाती है जहाँ पे मैगट्स और प्यूपा प्रेजेंट होते हैं उस जगह से। मैनेजमेंट देखते हैं हम इसका मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं। सॉइल एप्लीकेशन कर सकते हैं कार्बोफ्यूरन से सोइंग के टाइम पे, इमिडाक्लोप्रिड स्प्रे कर सकते हैं जस्ट जर्मिनेशन के बाद ही, और उसके सेकेंड राउंड में दस दिन बाद हम नीम सीड कर्नल एक्सट्रैक्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके लिए ज़रूरी है कि हम जो क्रॉप है उसको टाइमली सो करें ताकि पेस्ट का अटैक जो है वो मिनिमाइज हो जाए, कम हो जाए। हमारा नेक्स्ट मेजर पेस्ट है रेड ग्राम स्टेरिलिटी माइट। ये याद रखिएगा ये पेस्ट है, इंसेक्ट नहीं है, क्योंकि ये एक माइट है। इसका साइंटिफिक नेम है एकेरिया कैजानी, फैमिली है इरियोफाइडी। इसका डिस्ट्रीब्यूशन मोस्टली इंडिया में पाया जाता है ये, और ये इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये जो माइट है ये वेक्टर की तरह काम करता है pigeon pea sterility mosaic disease के लिए। ये पिजन पी स्टेरिलिटी वायरस जो होता है उसके लिए वेक्टर की तरह काम करता है। इसका आइडेंटिफिकेशन या हम बायोनॉमिक्स भी बोलते हैं वो देख लेते हैं। ये जो माइट्स हैं वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, हम उसे नेकेड आई से नहीं देख सकते। लगभग 0.2 मिलीमीटर लॉन्ग होते हैं, लाइटिश पिंक कलर के होते हैं और स्पिंडल शेप के होते हैं, और ये हमेशा लीफ के निचले भाग में देखने को मिलते हैं। इनके जो एग होते हैं वो मिल्की वाइट होते हैं और वेजिटेटिव पार्ट्स में देखने को मिलते हैं, और कुछ कुछ निम्फ्स भी देखने को मिलते हैं यंग लीफलेट्स में। और इनका डिस्पर्सन कैसे होता है, ये क्या करते हैं, हवा से जो होते हैं वो एक प्लांट से दूसरे प्लांट पे ये ट्रांसमिट करते हैं, फैलते हैं।
इनका डैमेजिंग सिम्टम्स देख लेते हैं। जो इन्फेक्टेड प्लांट्स होते हैं उसमें लाइट ग्रीन लीव्स, जो क्लोरेटिक लीव्स दिखने लग जाती है, मीन्स ऐसे लाइट ग्रीन टाइप के पैचेस या फिर आप वेन्स बोल सकते हैं, ऐसे दिखने लग जाते हैं। मोज़ेक पैटर्न बोलते हैं इन्हें बेसिकली। तो येलो कलर के मोज़ेक पैटर्न दिखने लग जाते हैं। और जितने भी इन्फेक्टेड प्लांट्स होते हैं वो जो ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है जिसमें, वो फ्लावर्स बियर नहीं करते, इसीलिए इसका नाम है रेड स्टर्लिटी माइट। स्टर्लिटी मतलब कि जो अपने यंग वंस को प्रोड्यूस नहीं कर पाते, तो अगर फ्लावर्स प्रोड्यूस नहीं हो पाएंगे तो प्लांट जो होगा वो रिप्रोडक्शन नहीं कर पाएगा। मैनेजमेंट देख लेते हैं। इसके लिए हम रेजिस्टेंट पिजन पी वेराइटीज़ का यूज़ कर सकते हैं, डाइकोफॉल स्प्रे कर सकते हैं, फोजालोन स्प्रे कर सकते हैं। और हमें इसके मैनेजमेंट के लिए सिंथेटिक पायरेथ्रॉइड्स को अवॉइड करना चाहिए क्योंकि ये इसके अटैक को और बढ़ाते हैं, इसके आने की संभावनाएं बढ़ जाती है अगर हम ज़्यादा सिंथेटिक पायरेथ्रॉइड्स का यूज़ करेंगे तो। अब हम पिजन पी के माइनर पेस्ट देख लेते हैं। इसमें फर्स्ट है पॉड वास्प। इसका साइंटिफिक नेम है टेनाओस्टिग्मोट्स कैजानिनी, फैमिली है टेनाओस्टिग्मेटिडी, ऑर्डर है हाइमेनोप्टेरा। इसके डैमेजिंग सिम्टम्स देख लेते हैं। इसका जो लार्वा होता है वो यंग सीड्स को या फिर जो उसके बेस के जो लोक्यूल्स होते हैं पॉड के, उस पर अटैक करता है और इसके कारण सीड का कंप्लीट एबॉर्शन हो जाता है, सीड आगे डेवलप नहीं कर पाता है। लार्वा जो होते हैं वो पॉड की वॉल को भी फीड करते हैं, साथ साथ में सीड को तो कर ही देते हैं और सीड के बाद वो वॉल को भी फीड कर देते हैं। और जब पॉड पूरे तरीके से अटैक हो जाता है तो फ्लावर्स भी जो होते हैं वो ड्रॉप होने लग जाते हैं और ये पूरा ड्राई हो जाता है और शेड ऑफ हो जाता है। नेक्स्ट है ब्लिस्टर बीटल। इसका साइंटिफिक नेम है माइलेब्रिस पुस्टुलेटा, फैमिली है मेलोइडी, ऑर्डर है कोलियोप्टेरा। ये एक बीटल है तो ऑर्डर इसका कोलियोप्टेरा होगा। इसका डैमेजिंग सिम्टम्स देख लेते हैं। इस पे जो एडल्ट होता है वो डैमेजिंग स्टेज होती है। ये एडल्ट होता है वो फीड करता है बर्ड्स और फ्लावर्स को। ये है बीटल हमारा, ये क्या करता है, बर्ड्स और फ्लावर्स को फीड करता है। और एक सिंगल बीटल अकेला 20 से 30 फ्लावर्स को एक दिन में डिस्ट्रॉय कर सकता है। हमने भी डिस्कस किया रेड ग्राम और चिकपी के पेस्ट के बारे में। तो हमारे वीडियो का टॉपिक है पेस्ट ऑफ पल्सेस, तो उसमें अब दूसरा पार्ट है पल्सेस में हम डिस्कस करेंगे ब्लैक ग्राम, ग्रीन ग्राम, लबलब और काउ पी के पेस्ट के बारे में। सो लेट्स, हमारा फर्स्ट इंसेक्ट है पॉट बग। इसका साइंटिफिक नेम है क्लेविग्रेला जिबोसा, फैमिली है कोरेडी, ऑर्डर है हेमिप्टेरा। इसका आइडेंटिफिकेशन देख लेते हैं। इसके एग जो होते हैं वो ब्राउनिश ब्लैक और हेमिस्फेरिकल होते हैं। निम्फ जो होते हैं वो डार्क ब्राउन एंट की तरह दिखते हैं।
इनके डैमेजिंग सिम्टम देखते हैं। ये क्या करते हैं, पॉड में ब्लैक स्पॉट्स बना देते हैं और ग्रीन पॉड्स को शेड ऑफ कर देते हैं। और जितने भी पुअरली फिल्ड पॉड्स होते हैं जिसमें बीज नहीं होते, बीज कम होते हैं, वो क्या करते हैं, उन बीज को चूरा चूरा कर देते हैं, श्रिवल कर देते हैं। मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं हम, फोजेलोन का स्प्रे करके टू लीटर फोजेलोन को सात सौ से हज़ार लीटर वाटर में मिला के एक हेक्टेयर में स्प्रे कर सकते हैं। नेक्स्ट है बीन एफिड्स। इसका साइंटिफिक नेम है एफिस क्रैसिवोरा, फैमिली है एफिडिडी, ऑर्डर है हेमिप्टेरा। इसका डिस्ट्रीब्यूशन है, ये कॉस्मोपॉलिटियन है, मींस इंडिया के अलावा और भी बाकी वर्ल्ड की कंट्रीज में देखने को मिलता है। इसका होस्ट है groundnut, red gram, peas, beans, safflower, lablab, niger. इसका आइडेंटिफिकेशन देख लेते हैं। ये ग्रीनिश ब्लैक कलर्ड एफिड होता है। इसका जो लाइफ साइकिल होता है लगभग तीन से आठ दिन का होता है, मतलब थोड़ा छोटा लाइफ साइकिल होता है इसका। और ये रिप्रोडक्शन कैसे करता है, पार्थेनोजेनेसिस से और विविपेरसली करता है। इसका फीमेल जो होता है वो एट से थर्टी यंग वंस प्रोड्यूस कर सकता है अपने लाइफ स्पैन में। और इसका जो निम्फ होता है वो एडल्ट में पाँच से आठ दिन बाद बन जाता है, कुल मिला के फोर इंस्टार स्टेजेस को पार करके। देन इनका डैमेजिंग सिम्टम्स देख लेते हैं। इनके जो निम्फ और एडल्ट दोनों होते हैं वो क्या करते हैं, डैमेज करते हैं। डैमेजिंग स्टेज इसमें दोनों होती है, निम्फ की भी होती है और एडल्ट की भी होती है। क्या करते हैं, ये सक कर लेते हैं प्लांट के सैप को। जो जितने भी पॉड्स होते हैं उनका शेप में चेंज आ जाता है, शेप बिगड़ जाता है और बहुत ही कमजोर हो जाते हैं, शेड ऑफ होने लग जाते हैं इनके पॉड्स जो होते हैं वो। और जो सीवियर इन्फेस्टेशन होता है तो क्या होता है, पॉड्स जो होते हैं कम्प्लीटली ड्राई हो जाते हैं और ये जो है ये पी वायरस का भी वेक्टर की तरह काम करता है।
अब इसे मैनेज कैसे कर सकते हैं हम, इसको मैनेज करने के लिए रेजिस्टेंट काउपी कल्टीवर्स लगा सकते हैं, जैसे कि P one four seven three, P one four seven six, इस पर सिलेक्टेड आप याद कर सकते हैं। लोबिया वन भी इम्पोर्टेंट है। हम इसको मैनेज करने के लिए एंटोमोपैथोजेनिक फंगस का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि फ्यूजेरियम पैलिडोरोसियम और ब्यूवेरिया बेसियाना, ये याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। और हम इस पर स्प्रे कर सकते हैं मिथाइल डेमेटॉन या डायमेथोएट और 125 ml इमिडाक्लोप्रिड का 500 लीटर वाटर में, ताकि जो है एफिड्स है वो इफेक्टिवली कंट्रोल हो जाए। हमारा थर्ड नंबर का इंसेक्ट है स्टिंक बग। इसको लबलब बग्स भी बोलते हैं। इसका साइंटिफिक नेम है कोप्टोसोमा क्रिब्रेरिया, फैमिली है कोरेमेलेनिडी, ऑर्डर है हेमिप्टेरा। इसका होस्ट रेंज है bean, lentils etcetera. Damaging symptom देख लेते हैं। इस पे भी निम्फ और एडल्ट दोनों ही अटैक करते हैं और ये टेंडर शूट्स को अटैक करके सारे सैप को सक कर लेते हैं और जितने भी हैवीली इन्फेस्टेड होते हैं वो ड्राई होके शेड ऑफ हो जाते हैं। और मॉडरेटली इन्फेस्टेड प्लांट जो होते हैं वो वीक से दिखते हैं, कमजोर से वो आते हैं और उनकी ग्रोथ रुक जाती है। इसका मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं हम, इन्फेस्टेड क्रॉप पे डायमेथोएट स्प्रे कर सकते हैं टू लीटर लेके सेवन हंड्रेड लीटर में वाटर में मिक्स करके पर हेक्टेयर के लिए स्प्रे कर सकते हैं।
Then this is all about insect and pest of pulses. So आज हमने क्या क्या पढ़ा? हमने आज रेड ग्राम और चिकपी के मेजर एंड माइनर पेस्ट के बारे में पढ़ा और साथ में हमने लबलब, cowpea, black gram, green gram इनके भी पेस्ट के बारे में पढ़ा। सो, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो do like and share. Thank you.